नमस्ते। anal fistulas या जिसको हम हिंदी में भगंदर बोलते हैं, ये ऑपरेशन के बाद रिकर हो जाते हैं या फिर से हो जाते हैं। तो ये समस्या क्यों होती है और इसके निदान के लिए हम क्या कर सकते हैं, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं dr nitish jhawar हूँ। मैं Apollo Hospital Belapur Navi Mumbai और नियोल्टा स्पेशलिटी क्लिनिक वाशी में General, Laparoscopic, रोबोटिक और लेज़र सर्जन के रूप में कार्यरत हूँ। अगर हम anal fistula समझें तो ये एक हॉलो ट्यूब होता है जो एनस मतलब गुदाद्वार के अंदर की लाइनिंग को बाहर जो एनस के सराउंडिंग स्किन है उसको कनेक्ट करता है। इस ट्यूब से कुछ डिस्चार्ज, जिसमें पस हो सकता है, थोड़ा सा पानी जैसा कोई चीज़ आ सकता है, कभी स्टूल के कुछ पार्टिकल्स आ सकते हैं या ब्लड आ सकता है, ये डिस्चार्ज होता रहता है। कुछ दिनों तक ये डिस्चार्ज होता है, फिर कुछ दिनों में डिस्चार्ज बंद हो जाता है, लेकिन ये फिर से आता रहता है। इसको हम fistula बोलते हैं। अब fistula के कुछ प्रकार होते हैं जिन्हें हम इंटरस्फिंक्ट्रिक, ट्रांसस्फिंक्ट्रिक, एक्स्ट्रा स्फिंक्ट्रिक या सुप्रा स्फिंक्ट्रिक में डिवाइड करते हैं। Fistula के कई सारे ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं और वो इसीलिए हैं क्योंकि fistula के एक से ज़्यादा टाइप्स हैं और डिपेंडिंग ऑन the types और कॉम्प्लेक्सिटी कि fistula सिंपल है या कॉम्प्लेक्स है, हम ट्रीटमेंट डिसाइड करते हैं। तो जैसा हमने निर्धारित किया कि हम बात करेंगे कि फिस्टुलास फिर से क्यों हो जाते हैं। चार ऐसी चीज़ें हैं जो इस बीमारी में बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली हैं। पहली चीज़ होती है कि कुछ रिस्क फैक्टर्स हैं जो हमें पहले से पता है कि ये कुछ फिस्टुलास को कॉम्प्लिकेट कर सकते हैं या fistula प्रेजेंटेशन के टाइम ही कॉम्प्लेक्स हो सकता है, जिसमें एनल कैंसर है, क्रोन्स डिजीज़ है, ट्यूबरकुलोसिस है या डायबिटीज़ है या स्मोकिंग का हैबिट है। ये रिस्क फैक्टर पेशेंट से रिलेटेड है और इनको हमने ट्रीटमेंट के पहले ट्रीट करना या कंट्रोल करना ज़रूरी होता है। सेकंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको हम बोलते हैं असेसमेंट ऑफ द पेशेंट. अभी fistula जैसे हमने बात किया कि बहुत सारे प्रकार हैं, उसके साथ साथ फिस्टुलास में जो हॉलो ट्यूब है वो एक से ज़्यादा भी हो सकती है, उसकी ओपनिंग से एक से ज़्यादा हो सकती है, मोशन की जगह के एक तरफ होने की बजाय वो दोनों तरफ हो सकती है, जिसको हम हॉर्सशू fistula बोलते हैं। तो इस तरह की जो कॉम्प्लेक्सिटी है उसमें असेसमेंट बहुत ज़रूरी है। तो पहला इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि पेशेंट टाइमली सर्जन के पास प्रेजेंट करे जब fistula सिंपल हो और कॉम्प्लेक्सिटी की तरफ ना गया हो।
जब हम असेस करते हैं इन दिस इन पेशेंट्स को अपना ओपीडी में, तो हम एक प्रोसीजर करते हैं जिसको हम बोलते हैं प्रोक्टोस्कोपी। तो एक डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन होता है जिसको हम डीआरई बोलते हैं। एक प्रोक्टोस्कोपिकली एग्जामिनेशन करते हैं जिसमें हम अंदर एक छोटा इंस्ट्रूमेंट डाल के और एक शॉर्ट दूरबीन से तपास करते हैं देखने के लिए कि इसका अंदर का ट्यूब का सिरा कहाँ मिल रहा है। अब ये जो इंटरनल ओपनिंग है इसका आइडेंटिफिकेशन बहुत ज़रूरी होता है। कभी-कभी कुछ केसेस में जहाँ जो रिस्क फैक्टर्स हैं जो हमने पहले डिस्कस किए, या पेशेंट ने बहुत लेट प्रेजेंट किया है, तो हमको किसी तरह का इमेजिंग करके और इस चीज़ को निर्धारित करना ज़रूरी होता है कि fistula का सिर्फ एक ही ओपनिंग है, इसकी कोई साइड ब्रांचेस या रेमिफिकेशंस तो नहीं है, fistula ने कहीं कोई पस पॉकेट्स तो नहीं बना लिए हैं जिनको हम एब्सेसेस बोलते हैं, या ये हॉर्सशू के फॉर्म में मिडलाइन या बीच के हिस्से से दोनों तरफ तो नहीं चला गया है। और ये सब असेसमेंट करने के लिए हमारे पास दो इन्वेस्टिगेशंस होते हैं, या तो हम एंडोएनल अल्ट्रासाउंड करते हैं या हम एमआरआई करते हैं। ये जो पूरा असेसमेंट है वो fistula के ट्रीटमेंट के लिए ज़रूरी होता है। और एक बार वो असेसमेंट अगर हमने कर लिया तो within a certain time period कि अगर हमने आज इन्वेस्टिगेशन किए हैं ये देखने के लिए कि fistula किस तरह का है, उसको हमने एक मैपिंग कर लिया है, तो उसको हमने एक या दो हफ्ते के अंदर अंदर ऑपरेशन कर लेना चाहिए। अगर हम आज असेसमेंट करें और बहुत दिनों के बाद उसका ट्रीटमेंट करें तो हो सकता है कि उस दौरान fistula का अपना नेचर चेंज हो सकता है। तो timely treatment again is important. अब जो थर्ड फैक्टर है वो होता है intra operative factors. Intra operative factors जो हैं वो काफ़ी हद तक सर्जन डिपेंडेंट होते हैं। अब जैसे हमने बात किया कि fistula के काफ़ी सारे प्रकार हैं, तो जो भी ट्रीटमेंट का ऑप्शन है वो fistula के प्रकार से और उसकी कॉम्प्लेक्सिटी से वैरी करता है। सारे फिस्टुलास एक ही ट्रीटमेंट से हम ट्रीट नहीं कर सकते हैं, इसीलिए हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं कि हम फिस्टुलोटॉमी करते हैं, हम फिस्टुलेक्टोमी करते हैं, हम फिस्टुलेक्टोमी विथ स्फिंक्टर रिपेयर करते हैं, हम स्फिंक्टर सेविंग प्रोसीजर्स जिसमें एक स्लॉफ्ट होता है या लिफ्ट होता है वो करते हैं, या एक मोर एडवांस ट्रीटमेंट लेज़र या फिक्सेशन, इस तरह के ट्रीटमेंट हम फिस्टुलास के लिए करते हैं। जो fistula का प्रकार है, जो असेसमेंट आपके सर्जन ने किया है, उसके हिसाब से एक इनमें से कोई प्रोसीजर है जो बेस्ट सूटेड होता है उस fistula के लिए। और ये चीज़ आपने डिस्कस करके अच्छे से समझ लेनी है कि हमने इस fistula के लिए हमारे सर्जन ने ये ट्रीटमेंट एडवाइस किया है, फिर हम प्रॉज एंड कॉन्स उसको वे करके हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि हमने कौन से ट्रीटमेंट के लिए जाना है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि ऑन टेबल जब सर्जन ऑपरेट कर रहे हैं तब उनको इंटरनल ओपनिंग दिखना चाहिए। अगर अंदर का ओपनिंग इस ट्यूब का नहीं मिलता है ऑपरेशन के दौरान तो 80% चांस होता है कि fistula आपको फिर से हो जाए, रिकर हो जाए।
इसके लिए ज़रूरी है कि जब आपने fistula एक्टिव है, जब आपने इन्वेस्टिगेशन कर लिए हैं, आपका असेसमेंट कंप्लीट हो गया, आप अर्लीस्ट पॉसिबल डेट में ऑपरेशन करा लें, जिससे इंटरनल ओपनिंग का आइडेंटिफिकेशन आपके सर्जन के लिए ईजी हो जाए। जो आइडेंटिफिकेशन करने वाले हैं सर्जन आपके ऑन टेबल, वो ये अंदर का ओपनिंग डिफाइन करने के लिए या तो हाइड्रोजन परऑक्साइड उसमें इंजेक्ट करते हैं या एक ब्लू कलर का डाई होता है जिसको हम मेथिलीन ब्लू बोलते हैं, वो इंजेक्ट करते हैं और फिर एक मेटल का प्रोब डाल के fistula ट्रैक्ट को डिफाइन करते हैं। जब सर्जरी इंटरनल ओपनिंग के आइडेंटिफिकेशन के साथ की जाए, अगर ट्रैक्ट की कुछ साइड ब्रांचिंग या रेमिफिकेशन हैं वो सर्जन को पहले से पता हो और वो सारे उसी समय सर्जरी के समय एड्रेस किए जाएं बाय एक्सिशन और लेज़र और एंडोस्कोपिक ट्रीटमेंट जिसको हम वाफ्ट बोलते हैं, तब चांसेस fistula के रिकर होने के काफ़ी हद तक कम किए जा सकते हैं। तो ये इंट्राऑपरेटिव फैक्टर्स हैं जहाँ पर सर्जन ने ये ध्यान रखना होता है कि fistula का पूरा ट्रैक्ट हम निकाल दें। अगर हम कट कर रहे हैं तो उसको पूरा एक्साइज करें, अगर हम एनर्जी सोर्स यूज़ कर रहे हैं तो हम उसको पूरा अब्लेट करें, चाहे हम एंडोस्कोपी कर रहे हों या हम लेज़र कर रहे हों। अगर हमने किसी भी फॉर्म में जो स्फिंक्टर कॉम्प्लेक्स है, जो मसल्स हैं जो आपका एनस को कंट्रोल देती हैं, उनको कट किया है fistula निकालने के लिए, तो वो हमने उसी समय रिपेयर करना होता है और ये हमने मेक श्योर करना पड़ता है कि ये आपको आगे किसी भी तरह का इनकॉन्टिनेंस का प्रॉब्लम ना दे। अगर ये सब फैक्टर्स हमने जो बात किए हैं वो आपके सर्जन ऑब्जर्व करते हैं और आप अगर उनके सुझाए हुए ट्रीटमेंट ऑप्शन पे जाते हैं तो अगेन fistula के रिकर होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। फोर्थ जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है वो होता है पोस्ट ऑपरेटिव केयर। अभी एक fistula आपको हुआ, आपने टाइमली सर्जन को दिखा लिया, उसका ट्रीटमेंट भी अच्छे से हो गया, लेकिन जब fistula पोस्ट ऑपरेटिव पीरियड में है तो उसको चार से छः हफ्ता लगता है फिर से नॉर्मल हीलिंग का प्रोसेस कंप्लीट करने में। इस दौरान आपने कॉन्स्टिपेशन अवॉइड करना है, वूंड का केयर जैसा इरिगेशन आपको सिखाया गया है in terms of hot sitz bath and using a spray to wash that area, वो सब बराबर से करना है। कम से कम हफ्ते में एक बार आपके सर्जन के पास विजिट करना है सो that वो एरिया एग्जामिन करके ये देख सकें, तय कर सकें कि जो भी ट्रीटमेंट का तरीका या क्लीनिंग का तरीका उन्होंने आपको बताया है वो आप बराबरी से कर रहे हैं। कभी उसमें ग्रैनुलेशन टिश्यू ज़्यादा बढ़ जाता है जिसको हम हाइपर ग्रैनुलेशन बोलते हैं, उसको एक केमिकल कॉटराइजेशन की ज़रूरत पड़ सकती है, कुछ टीसीए या कॉपर सल्फेट जो हम यूज़ करते हैं उसके लिए। बट इसके लिए ज़रूरी है कि आप सर्जन के पास वीकली इंटरवल पे विज़िट करते रहें।
जो सर्जरी के दौरान आपको ट्रीटमेंट बताया गया और बाद में आपने जब उसको फॉलो कर रहे हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि उसमें कुछ भी डिविएशन हो रहा है, कि डिस्चार्ज अगर ज़्यादा आ रहा है या कहीं नया कुछ पस पॉकेट बन रहा है, तो इमीडिएटली आपने अपने सर्जन को रिपोर्ट करना है। तो एक अच्छा हाइजीन अगर आप मेंटेन करते हैं, स्टूल का मूवमेंट अच्छा है, जो बावल मूवमेंट अच्छा है, कॉन्स्टिपेशन नहीं है, तो ये फिस्टुलास हील होने के चांसेस और बढ़ जाते हैं। तो हमने बात किया, अगर हम कंक्लूड करें कि जो anal fistulas हैं या जो भगंदर है उसके इतने ट्रीटमेंट्स होने के बावजूद ये बीमारी काफ़ी अनोइंग है, डेबिलिटेटिंग है, बार बार हो जाती है। एक आम जनता में इसको लेके काफ़ी भ्रांतियां हैं कि अगर भगंदर का ऑपरेशन करेंगे तो मोशन का कंट्रोल चला जाएगा या ये फिर से हो जाएगा। तो अगर हम ये सारे फैक्टर्स कंसिडर करते हैं तो इसका जो चांस है उसको हम काफ़ी हद तक मिनिमम उस पर ला सकते हैं। तो अगर हम कंक्लूड करें तो सबसे पहला चीज़, अगर कोई रिस्क फैक्टर है उसका ट्रीटमेंट करना है। डायबिटीज़ और स्मोकिंग ऐसे दो रिस्क फैक्टर्स हैं जिनको आप अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी बीमारियों के लिए आपके सर्जन्स ट्रीटमेंट करते हैं, कैंसर, टीबी या क्रॉन्स कुछ भी है। टाइमली डॉक्टर के पास जाना है और एग्जामिनेशन कराना है। प्रोक्टोस्कोपी, एमआरआई या एंडोएनल अल्ट्रासाउंड आपको एक अच्छा आइडिया दे सकते हैं कि आपका fistula किस प्रकार का है। जो भी आपने इमेजिंग किया है उसके बाद बहुत टाइम वेस्ट किए बगैर ऑपरेशन के लिए जाना है। सर्जन का ओपिनियन कि इस प्रकार के fistula में क्या बेस्ट रहेगा उसको थोड़ा सा आत्मसात करना है, उसको समझने का कोशिश करना है। कभी-कभी हम अपना विलिंगनेस उसमें लगा देते हैं कि हमको ये नहीं ये ट्रीटमेंट चाहिए, तो वो हो सकता है कि उतना कारगर ना हो, बट आपके सर्जन के साथ डिस्कस करके आप वो चीज़ डिसाइड कर सकते हैं। पोस्ट ऑपरेटिव जो केयर है उस समय जितना आप रिलीजियसली fistula के वूंड का केयर करेंगे उतना आपका चांसेस है कि ये fistula आपको फिर से नहीं होगा। तो anal fistula के ट्रीटमेंट से डरने का ज़रूरत नहीं है। अगर कोई स्फिंक्टर कटिंग प्रोसीजर है तो भी डरने का ज़रूरत नहीं है। अगर हम ये सारे फैक्टर्स जो हमने बात किया वो फॉलो करें तो आपका जो anal fistula का ट्रीटमेंट के बाद रिकरेंस का चांस है या जो फिर से आने का चांस है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। और ये चीज़ आपने अच्छी तरह से समझ के अपने डॉक्टर से डिस्कस करके प्लान करना चाहिए। Thank you so much, all the best.